नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गन्ना बुआई से लेके गन्ना कटाई तक हमें स्प्रे के द्वारा जो अपने गन्ने की पैदावार लेनी है उसके अंदर आज हमारी ये दूसरी वीडियो है और इस वीडियो के अंदर दूसरे स्प्रे के बारे में बताया जाएगा। कई सारे किसान भाइयों के कमेंट आ गए थे कि अभी तक आपने वीडियो नहीं बनाई है, तो किसान भाइयों आपको स्प्रे से स्प्रे में कम से कम 30 से लेके 35 दिन का अंतर रखना है। यदि हम 15 से 20 दिन के अंदर स्प्रे के बाद स्प्रे करते रहेंगे तो बहुत ज़्यादा खर्चा जो है, बहुत ज़्यादा लागत जो है वो गन्ने की फसल के अंदर फिर आ जाएगी। तो बहुत ज़्यादा लागत भी नहीं लगानी है, कम खर्च के अंदर, कम लागत के अंदर हमें ज़्यादा पैदावार निकालनी है। तो ये दूसरा स्प्रे हम कर रहे हैं ये 70 दिन से लगा करके जब हमारी गन्ने की फसल लगभग 80 दिन की हो जाती है उस समय पर आपको दूसरा स्प्रे करना है। इस वीडियो को सिर्फ वही किसान भाई देखें जो किसान भाई स्प्रे के माध्यम से ही बुआई से लेकर कटाई तक अपने गन्ने की फसल की पैदावार लेना चाहते हैं। जो किसान भाई नीचे खाद डाल करके अपने गन्ने की पैदावार लेना चाहते हैं वे इस वीडियो को देख करके अपने समय को बिल्कुल भी ख़राब ना करें। तो किसान भाइयों चलिए शुरू करते हैं। पहले स्प्रे के रूप में मैंने बड़े अच्छी तरीके से आपको समझाया था और उम्मीद है यदि आपने पहला स्प्रे जैसे मैंने आपको बताया था उस तरीके से किया होगा और गन्ने की बुआई भी उसी तरीके से की गई होगी जैसे मैंने करवाई थी, तब आपका जो गन्ना होगा बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ कर रहा होगा, उसके अंदर कोई रोग भी नहीं होगा। तो किसान भाइयों दूसरे स्प्रे के बारे में आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर मैंने 3 स्प्रे लिए हैं और इन तीनों स्प्रे की आपको उतनी ही मात्रा लेनी है जितनी मात्रा किसान भाइयों मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। बिल्कुल भी डोज को ऊपर नीचे ना करें जिससे कि आपकी पैदावार में कोई भी छेड़छाड़ हो सके। साथ ही साथ यहाँ पर यदि इन स्प्रे को आप करते हैं तो गन्ने की ग्रोथ भी बढ़ेगी, दूसरा गन्ने के अंदर टिलिंग भी बढ़ेगी, गन्ना अच्छी तरीके से किसान भाइयों मेड़ा भी करेगा, यानी कल्ले भी बहुत सारे आपके गन्ने की फसल के अंदर फूटेंगे। और जो सुंडियों का अटैक या फिर टॉप बोरर का अटैक या फिर किसान भाइयों तना छेदक का अटैक गन्ने की फसल के अंदर इस समय पर सबसे ज़्यादा दिखाई दे रहा है, वो भी बिल्कुल आपके गन्ने की फसल के अंदर दिखाई नहीं देगा। यदि आपके गन्ने की फसल के अंदर दीमक का अटैक होने के चांस रहते हैं, सफ़ेद गिंडार के होने के चांस रहते हैं या किसी भी तरह की सुंडी का कोई अटैक होने के चांस रहते हैं, वो भी किसान भाइयों बिल्कुल भी आपके गन्ने की फसल के अंदर नहीं होंगी। बहुत ही गजब का ये फार्मूला मैंने आपके लिए बनाया है, तो उतनी ही मात्रा किसान भाइयों आपको लेनी है जितनी मैंने बताई है। वीडियो बहुत छोटी सी होगी लेकिन वीडियो पूरी देखा करें, जिससे कि कोई अगर मैं सावधानी बताता हूं तो वे सावधानियां भी किसान भाइयों आपको पता चल सकें। तो अपने खेत के लिए आप 4 से 5 मिनट तो अवश्य निकाल ही सकते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है, यदि वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, जिससे कि किसान भाइयों हमारे चैनल को भी सपोर्ट हो सके और किसान भाई ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को देख के ज़्यादा मात्रा में बेनिफिट ले सकें। तो बात करते हैं स्प्रे की। तो 70 दिन की फसल हमारी हो चुकी है। 70 दिन की फसल पर अब हमें सबसे ज़्यादा आवश्यकता गन्ने की फसल के अंदर क्या है? किसान भाइयों, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, ये तीन तो हमारे मुख्य पोषक तत्व रहते हैं। यदि आप कोई और मुख्य पोषक तत्व नहीं भी देते हैं तो भी किसान भाइयों एक बार को हमारा काम चल जाएगा, लेकिन इन तीनों की पूर्ति करना सबसे ज़्यादा अति आवश्यक है। तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, इनकी आवश्यकता सबसे ज़्यादा पौधे को इस समय पर पड़ती है, तो ये भी आपको देना है। साथ में आपको कीटनाशक भी देना है। तो पहले बात कर लेते हैं किसान भाइयों कीटनाशक के बारे में कि कीटनाशक आपको कौन से लेना है और उसकी कितनी मात्रा आपको यहाँ पर इस समय पर लेनी है। तो इस समय पर किसान भाइयों सबसे पहले आपको लेना है इमिडाक्लोप्रिड। इमिडाक्लोप्रिड जो किसान भाइयों आप यहाँ पर लेने वाले हैं, इसकी मात्रा किसान भाइयों आप लेंगे 200 एम एल। 200 एम एल आपको इमिडाक्लोप्रिड लेना है और इसकी जो परसेंटेज है यानी कि कितने परसेंट में लेना है, तो ये किसान भाइयों आपको 40% के आसपास वाला आपको लेना है और 200 एम एल ये आपको ले लेना है। साथ में किसान भाई जैसे ही इमिडाक्लोप्रिड का आप उपयोग करते हैं, ये हमारे गन्ने की फसल के अंदर जितनी भी तरह की सुंडियाँ होती हैं, रोग होते हैं, इन सभी रोगों को बड़ी तेज़ी के साथ रोकने का कार्य शुरू कर देता है। साथ में किसान भाई आपको फिप्रोनिल चाहिए और फिप्रोनिल जो चाहिए वो भी किसान भाई आपको 40% वाला ही चाहिए। तो इसका मतलब सीधा सीधा मैं आपको बता दूं कि आप IFFCO कंपनी की Shirasagi ले सकते हैं। तो IFFCO कंपनी की जो Shirasagi आती है उसके अंदर 40% में ही इमिडाक्लोप्रिड पड़ा हुआ है और 40% में ही इसके अंदर फिप्रोनिल पड़ा हुआ है। तो इसकी जो मात्रा आपको लेनी है वो 200 से लेके 250 एम एल या फिर 200 से लेके 250 ग्राम आपको IFFCO की Shirasagi ले लेनी है। ये एम एल में नहीं आती, ये पाउडर फॉर्म में आती है, तो ये ग्राम में ही मैं आपको बता रहा हूँ। तो ग्राम में आपको लगभग 200 से लेके 250 ग्राम आप IFFCO की Shirasagi ले सकते हैं और इसे किसान भाइयों 6 बीघे खेत के अंदर यानी कि अपने 1 एकड़ खेत के अंदर इसका उपयोग आप कर सकते हैं। इसके अंदर पानी की आवश्यकता आपको ज़्यादा पड़ेगी, पानी बिल्कुल भी कम ना करें। कम से कम किसान भाइयों 300 लीटर पानी के अंदर आपको 250 ग्राम Shirasagi को डालना होगा और इसी के अंदर किसान भाइयों नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास के रूप में आप Npk 20 20 20 जो हमारा घुलनशील खाद आता है, इसकी मात्रा किसान भाइयों आपको लेनी है 2 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। तो 2 किलोग्राम आप Npk 20 20 20 ले लीजिए और लगभग 250 ग्राम आप Shirasagi ले लीजिए और लगभग 300 लीटर पानी के अंदर इन दोनों को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद कोशिश करें कि पूरे पौधे को आप भिगो दें। और पानी मैंने ज़्यादा लिया है आपके लिए, तो जो हमारी जड़ें हैं, जड़ों के पास में भी इसे आपको डालना है। जिस तरीके से हम अपनी कोराजन की ड्रिंचिंग करते थे जड़ों के पास में, आप उस तरीके से इसकी ड्रिंचिंग भी कर सकते हैं, उसी तरीके से आप इसे पौधे को नहला भी सकते हैं। दोनों तरीके से करते हैं, कर सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पर सावधानी यह है कि खेत के अंदर नमी लगातार बनी रहनी चाहिए। अगले कम से कम 2.5 से लेकर 3 महीने तक आपके गन्ने की फसल के अंदर किसी भी तरह के रोग का अटैक देखने को नहीं मिलेगा। अगला जो स्प्रे हमें करना है वो किसान भाई लगभग 40 से लेकर 45 दिन के बाद करना है। तो 45 दिन से पहले अगली वीडियो आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो आपको सिर्फ ये वाले स्प्रे बिल्कुल इतनी ही डोज में अपने गन्ने की फसल के अंदर लगाने हैं। 70 दिन का गन्ना बहुत ऊंचा है, बहुत बड़ा नहीं होता है, तो पूरे गन्ने को आप अच्छी तरीके से भिगो दें और जड़ों के पास में इस दवाई को जरूर छोड़ें, जिससे कि आपको अच्छा उत्पादन देखने को मिल जाए। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर सकते हैं।